नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष अवस्थी। जी हां, तथ्य में हम बात करेंगे पाकिस्तान में तबाही। पाकिस्तान में कब आएगी तबाही, जाने कितने बजे और कहां टकराएगा बिपरजॉय, किन शहरों पर अधिक खतरा। पाकिस्तान की जलवायु ऊर्जा मंत्री शेरी रहमान ने बुधवार को कहा कि चक्रवात बिपरजॉय गुरुवार को सुबह ग्यारह बजे स्थानीय समय अनुसार सिंध के केटी बंदरगाह से टकराएगा। पाकिस्तान स्थित जियो न्यूज ने यह जानकारी दी। इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान शेरी रहमान ने गुरुवार को सिंध में आए चक्रवाती तूफान के बारे में बात की। उन्होंने आगे कहा कि अब तक सिंध के तटीय इलाकों से छियासठ हजार लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया। शेरी रहमान ने आने वाली आपदा की इस घड़ी में लोगों से, अधिकारियों से साथ बातचीत और सहयोग करने का आग्रह किया। उन्होंने कहा कि सभी बचाव एजेंसियां राहत कार्यों के लिए तैयार हैं। जियो न्यूज के मुताबिक रहमान ने आगे कहा, चक्रवात का असली रूप पंद्रह जून को पता चलेगा जब वह सिंध के केटी बंदरगाह से टकराएगा। पाकिस्तान की जलवायु मंत्री ने कहा कि थट्टा, सुजावल, बादिन, थार पारकर और उमेरकोट जिले चक्रवात से सबसे ज्यादा प्रभावित होंगे। उन्होंने आगे बताया कि चक्रवाती तूफान बिपरजॉय कराची से दूर जा रहा है और कहा कि चक्रवात की वजह से अधिकारियों को पाकिस्तान में छोटे विमानों के संचालन को निलंबित करने के लिए मजबूर होना पड़ा है। उन्होंने कहा कि चक्रवात के पाकिस्तान के करीब आने के कारण वाणिज्यिक उड़ानों का संचालन निलंबित रहेगा। इस बीच पाकिस्तान मौसम विज्ञान विभाग ने अपने ताजा अपडेट में कहा कि पूर्वोत्तर अरब सागर के ऊपर चक्रवात बिपरजॉय पिछले छह घंटों में लगभग उत्तर पूर्व की ओर बढ़ गया है। जियो न्यूज ने पी एम डी के हवाले से कहा कि बिपरजॉय चक्रवात अब अक्षांश बाईस दशमलव एक डिग्री उत्तर और छियासठ दशमलव नौ डिग्री पूर्व के पास कराची से लगभग तीन सौ दस किलोमीटर दक्षिण की दूरी पर, थट्टा से तीन सौ किलोमीटर दक्षिण दक्षिण पश्चिम और केटी बंदर से दो सौ चालीस किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में स्थित है। पी एम डी ने कहा कि चक्रवात सिंध और बलूचिस्तान के तटीय इलाकों में तबाही मचा सकता है। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के निदेशक जहान जैब खान ने कहा, हमें आशंका है कि तेज हवाओं के साथ भारी बारिश होगी और ऊंची लहरें उठेंगी, जिससे संवेदनशील ढांचों को नुकसान पहुंच सकता है। इसलिए हमने सावधानी बरतनी शुरू कर दी है और तटीय क्षेत्रों से कम से कम दस किलोमीटर के दायरे से लोगों को निकाल रहे हैं। बिपरजॉय बांग्ला भाषा का शब्द है जिसका मतलब आपदा होता है। इसके पंद्रह जून को सिंध की तटीय पट्टी से टकराने की संभावना है, लेकिन सत्रह अठारह जून तक इसकी तीव्रता कम हो जाएगी।
पाकिस्तान मौसम विभाग ने कहा कि हवा की रफ्तार एक सौ चालीस से एक सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटा है, जो एक सौ सत्तर प्रति घंटे तक पहुंच सकती है और इस कारण समंदर में तीस फुट ऊंची लहर उठ सकती है। डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी ने सीव्यू बीच और दर्शकांश के आसपास स्थित घरों और अपार्टमेंट में रहने वाले लोगों को नोटिस जारी कर रहा था कि वे अपने अपने घरों को स्वेच्छा से खाली कर स्थिति बेहतर होने तक कराची के अंदरूनी इलाकों में चले जाएं। डी एच ए ने कहा कि चक्रवात के कारण बाढ़, भारी बारिश और तेज हवाओं के खतरे को देखते हुए एहतियाती उपाय जरूरी हैं। जी हां, आपने देखा कि आखिर चक्रवात भारत से निकलकर पाकिस्तान जाएगा और जब वहां टकराएगा तो तबाही का मंजर और आलम क्या होगा। तथ्य में आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।